Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे Nifty एंड BankNifty कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। उसके पहले हम लोग टेलीग्राम चैनल के मैसेजेस देख लेते हैं। टेलीग्राम चैनल में कल मैंने टीवीएस मोटर 600 का कॉल बाय दिया था, वन रुपीज़ सेवेंटी पैसा में बाय दिया था। कॉल ने हाई बनाया 60 का और यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने मैसेज भी किया है कि पचास रुपये का हाई बनाया और उसके बाद सिक्सटी रुपीज़ का हाई बनाया। में काफ़ी अच्छा पैसा बना। बहुत सारे लोगों का मुझे व्हाट्सएप मैसेजेस आया था मॉर्निंग में और कुछ लोगों ने इसमें तीन चार हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट में thirty two forty thousand rupees कमाया है, यानी ऑलमोस्ट टेन टाइम्स प्रॉफिट कमाया तीन से चार हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट में थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड। काफ़ी अच्छा ट्रेड था और ऐसे और भी ट्रेड्स आपको मिलेंगे प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप में, जहां पर हम लोग result based stock option jackpot trade देते हैं। और मैंने आपको कल वीडियो में बताया भी था कि थर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर एक शार्प शॉर्ट कवरिंग रैली हमें देखने को मिल सकती है। BankNifty में आज अगर आप देखो थर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर शार्प शॉर्ट कवरिंग रैली हुई। Nifty में भी मैंने आपको बताया था रैली हमें देखने को मिल सकती है और फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड तक जा सकता है, ये भी मैंने आपको बताया था। आज Nifty में हम लोगों ने एग्रेसिव पुट शॉर्ट्स किए, कॉल्स भी शॉर्ट्स थे हमारे, नेट ऑफ में प्रॉफिट कम बना वो स्ट्रैटेजी में। और उसके बाद यहाँ पर मैंने एक ट्रेड दिया था थर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास फ्यूचर सेल ट्रेड दिया था, क्योंकि वहां पर एक छोटा रेजिस्टेंस था, लेकिन वो स्टॉप लॉस हिट हो गया क्योंकि लास्ट के पंद्रह बीस मिनट में BankNifty में एक स्पाइक हाई बनाया था थर्टी थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड के आसपास और ये कॉल सेल दिया था, इसमें छोटा स्टॉप लॉस था बीस पॉइंट का BankNifty में। सो दो स्टॉप लॉसेस हुए आज। टीवीएस मोटर के कॉल में काफी अच्छा पैसा बना और Nifty का जो एग्रेसिव पुट सेल्स किए थे उसमें काफी अच्छा पैसा बना। अब हम लोग एनालिसिस करते हैं कल के सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। BankNifty अगर आप देखो यहाँ पर इसने ट्रेंड लाइन ब्रेक किया डेली चार्ट पे और काफी अच्छा मोमेंटम हमें देखने मिला है। लास्ट दो दिन से मार्केट ट्रेंडेड है, लास्ट दो दिन से हमें वन साइडेड रैली हमें देखने मिल रही है और कल एक्सपायरी डे है। एक्सपायरी डे के दिन थोड़ा साइडवेज वॉलेटाइल मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है, हायर चांसेस है क्योंकि लास्ट दो दिन से काफी ज्यादा ट्रेंडेड है मार्केट। हम लोग पंद्रह मिनट का चार्ट भी एनालिसिस करते हैं। लेवल के आसपास एक रेजिस्टेंस था और यहाँ पर ही मैंने BankNifty में फ्यूचर सेल ट्रेड दिया था, वन फिफ्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस था, उसमें स्टॉप लॉस हिट हुआ। ये रेजिस्टेंस क्रॉस करने के बाद भी शार्प शॉर्ट कवरिंग रैली हमें देखने मिली है। कल के सेशन में थर्टी थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी का लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर थर्टी थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी के ऊपर जाता है तो थर्टी फोर थाउजेंड तक भी BankNifty जा सकता है। थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड तक के पॉसिबल टारगेट्स लग रहे हैं, यहाँ तक थर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड तक यहाँ तक जा सकता है BankNifty। तो कल के सेशन में हमें लेवल्स पे थोड़ा ध्यान देकर ट्रेड करना पड़ेगा। थर्टी थ्री थाउजेंड सेवन फिफ्टी के ऊपर BankNifty में अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकता है। अदरवाइज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कल थोड़ा साइडवेज एक्सपायरी देखने को मिल सकता है, रेंज बाउंड देखने को मिल सकता है, क्योंकि लास्ट दो दिन से लगातार हमें ट्रेंडेड मूव देखने मिल रहा है। Nifty अगर आप देखो BankNifty से कंपेयर करें तो Nifty अभी भी वीक है। Nifty में एट नाइंटी का हाई बनाने के बाद चालीस पॉइंट का फॉल हमें देखने मिला लास्ट पंद्रह मिनट में। Nifty ओवरऑल एक रेंज में फंस चुका है फोर्टीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी से लेकर फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड।
ये रेंज में मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं एक्सपायरी देखने मिल सकती है। कल अगर 14,900 का लेवल क्रॉस करता है तो हमें एक अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लास्ट स्विंग अब यही है, अगर 14,900 का हाई क्रॉस करता है तो 15,000 के लेवल के आसपास तक हमें एक्सपायरी देखने मिल सकती है। तो कल आपको लेवल्स पे ध्यान देना पड़ेगा, 14,900 के ऊपर बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है और अगर 14,900 का लेवल क्रॉस नहीं करता है तो साइडवेज और वॉलेटाइल एक्सपायरी हमें देखने मिल सकती है। ओवरऑल जो ब्रॉडर रेंज है Nifty में 14,750 से लेके 14,900, ये 150 पॉइंट की रेंज में मुझे लगता है एक्सपायरी पॉसिबल है। ये 150 पॉइंट की रेंज में एक्सपायरी होने के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं। अगर आपने लास्ट दो दिन में ट्रेंडेड मार्केट में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाया है तो हाईली एडवाइजेबल होगा कल के सेशन में आपको क्वांटिटी कम कर देना है, 50% क्वांटिटी में ही ट्रेड करना है, क्योंकि कल थोड़ा साइडवेज और वॉलेटाइल सेशन हमें देखने मिल सकता है। एक्सपायरी डे है और लास्ट दो दिन से हमें ट्रेंडेड मूवमेंट देखने ऑलरेडी मिल चुका है। अगर लेवल्स में कुछ भी चेंजेस रहा तो मैं आपको Telegram Channel में बता दूंगा। Telegram Channel का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। Telegram Channel में हम लोग ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी देते हैं, ऑप्शन सेलिंग के ट्रेड्स भी देते हैं और कैश लेवल इंट्राडे ट्रेड्स भी देते हैं, जिसमें आप दो से तीन हज़ार रुपये इंट्राडे में कमा सकते हो। और अगर आपको ऑप्शन स्ट्रैटेजी सीखना है, डेरिवेटिव ओपन इंटरेस्ट एनालिसिस सीखना है, ओपन इंटरेस्ट कैसे काम करता है लाइव मार्केट में, पोजीशन एनालिसिस कैसे करते हैं Nifty BankNifty में और स्टॉक्स में, और अगर आपको ALGO TRADING करना है, आपकी कोई भी स्ट्रैटेजी है उसको आपको एल्गो में बिल्ड करना है, मशीन ट्रेडिंग करना है, तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.